सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल super nerd में। तो सोनी के Marvel universe of Spiderman characters की जो है नई मूवी मॉर्बियस रिलीज़ हो चुकी है और ज़्यादातर फैंस तो इस मूवी को लेकर एक्साइटेड नहीं थे, जो कुछ लोग इस मूवी को लेकर एक्साइटेड थे भी तो वो यही जानने के लिए कि आखिर बेसिकली मॉर्बियस की जो मूवी है वो किस यूनिवर्स में सेट है, किस स्पाइडरमैन यूनिवर्स का जो है पार्ट है। और ये मूवी मैंने देख ली है, तो आज की इस वीडियो में मैं मॉर्बियस से रिलेटेड अपना स्पॉइलर फ्री रिव्यू तुम लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ कि मुझे ये मूवी कैसी लगी, इस मूवी की क्या चीज़ें अच्छी थी, क्या चीज़ें अच्छी नहीं थी, ये मूवी देखने लायक है भी या फिर नहीं। मूवी के अंदर दो Post Credit Scenes भी थे जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे और कह सकते हो कि एक हद तक मूवी से भी ज़्यादा, जिसके ऊपर अपन जो है एंड में बात करेंगे ही और उसके ऊपर बात करने से पहले मैं स्पॉइलर वार्निंग दे दूंगा। So without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के अमेजिंग वीडियो को। सो गाइस, शुरुआत करते हैं मॉर्बियस मूवी के बेसिक प्लॉट के साथ। अब इसके ट्रेलर को देख के अपन को थोड़ा बहुत अंदाज़ा लग गया था कि मूवी किस चीज़ के बारे में होने वाली है और मूवी का बेसिक प्लॉट भी इसी चीज़ के अराउंड रिवॉल्व करता है, जहां जो हमारा मेन कैरेक्टर है डॉक्टर माइकल मॉर्बियस, वो अपने डिजीज़ का क्यूर ढूंढने के लिए खुद के ऊपर एक्सपेरिमेंट करता है एंड इवेंचुअली एक लिविंग वैम्पायर में कन्वर्ट हो जाता है। और मूवी इसी चीज़ को कवर अप करके आगे चलती है, जहाँ वो इस चीज़ से अपने डिजीज़ से तो फाइट कर लेता है, बट आगे चल के उसे क्या प्रॉब्लम्स दे-, देखने को मिलती हैं और उसके बाद फिर मूवी में एक एंटोगनिस्ट का भी एंट्री होता है। तो इसी सभी चीज़ों को मॉर्बियस मूवी कवर अप करती है। अब इस मूवी के कुछ काफ़ी ज़्यादा अच्छे पॉइंट्स भी थे, कुछ काफ़ी ज़्यादा बुरे पॉइंट्स भी थे, जिससे जो है अपन एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो पहले इस मूवी के जो अच्छे पॉइंट्स थे, जो इस मूवी की चीज़ें मुझे अच्छी लगी, उस चीज़ के ऊपर आ जाते हैं। सो स्टार्टिंग में तो जो कह सकते हो कि इस मूवी का सबसे बेस्ट पार्ट था वो था जैरेड लेटो। अब जैरेड लेटो ने टू बी ऑनेस्ट मॉर्बियस की एक्टिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी की थी और जैरेड लेटो की एक्टिंग जो है मूवी में चार चांद लगा देती है। जैरेड लेटो की वजह से ही मूवी किसी भी मोमेंट पे कह सकते हो कि बोरिंग फील नहीं होती है और कुछ मोमेंट्स ऐसे थे जो अननेसेसरी लगते हैं मूवी में, इवन दो मूवी काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट है, बट फिर भी जैरेड लेटो का कैरेक्टर जो है मूवी को सेव कर लेता है। और to be honest Jared Leto का पोर्ट्रेयल एज मॉर्बियस मुझे डीसीयू के जोकर के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा बेटर लगा। एक और चीज़ जो इस मूवी की सरप्राइजिंगली काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी वो था इस मूवी का मेन एंटोगनिस्ट, यानी कि इस मूवी का मेन विलन। अब टू बी ऑनेस्ट ट्रेलर में हमें कुछ ज़्यादा दिखाया गया नहीं था विलन से रिलेटेड, और जिन लोगों को मॉर्बियस के कैरेक्टर के बारे में, मॉर्बियस के यूनिवर्स के बारे में कुछ नहीं पता है, उन्हें कोई अंदाज़ा भी नहीं था कि इस मूवी का मेन विलन कौन होगा। इवन दो कॉमिक बुक रीडर्स के बारे में बात अलग निकल के आती है, उन्हें पहले से पता था कि इस मूवी में क्या होने वाला है, लेकिन फिर भी जो हमारा मेन एंटोगनिस्ट निकल के आता है, जिसके ऊपर मैं जो है ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा वरना स्पॉइलर हो जाएगा, तो उसने जो है कह सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। और जिस एक्टर ने जो है अपने मेन कैरेक्टर, अपने मेन विलन का जो है रोल किया है, वो भी कह सकते हो कि इसके पोर्ट्रेल को काफ़ी ज़्यादा शानदार दिखाने में हेल्प करते हैं। एक और चीज़ जो इस मूवी की सच में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थी वो थी इस मूवी के स्पेशल इफेक्ट्स। अब स्पेशल इफेक्ट्स यूजुअली जो है हमें सोनी के डिफरेंट मूवीज़ के अंदर उतने ज़्यादा कुछ खास देखने को नहीं मिलते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि वो बुरे होते हैं, बट टू बी ऑनेस्ट वो मूवी के ऊपर उतना ज़्यादा जो है इम्पैक्ट नहीं डालते हैं। बट इसके अंदर मॉर्बियस के अंदर जो स्पेशल इफेक्ट्स यूज़ किए गए थे वो इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन दिखाने में हेल्प करते हैं। जैसे कि कुछ चेजिंग सीक्वेंसेस थे, तो वहाँ पे जो कह सकते हो कि स्पेशल इफेक्ट्स यूज़ हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन तरीके से सामने निकल के आते हैं। तुमने ट्रेलर में भी कुछ स्पेशल इफेक्ट्स देखे ही होंगे जो मॉर्बियस के आसपास तो हमें देखने को मिलते हैं। फिर जितने फाइट सीक्वेंसेस थे जो अपने मेन कैरेक्टर और अपने मेन विलन के बीच के जो फाइट सीक्वेंसेस थे, वहाँ पे जो स्पेशल इफेक्ट्स यूज़ किए गए हैं और जो स्लो मोशन सीक्वेंसेस यूज़ किए गए हैं वो बहुत ही ज़्यादा डोप निकल के आते हैं।
और टू बी ऑनेस्ट मूवी जो है Venom Let There Be Carnage के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा बेटर थी। तो ये तो बात हो गई मूवी के गुड पॉइंट्स की, मूवी के पॉजिटिव चीज़ों की जो मूवी में अच्छी थी। बट अब आ जाते हैं मूवी के नेगेटिव पॉइंट्स के ऊपर, जो चीज़ें मुझे मूवी की पसंद नहीं आई। तो सबसे पहले तो this movie was really rushed. अब मूवी की पेसिंग तुम्हें साफ पता चलती है कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट है और इसी वजह से मूवी में हर चीज़ें काफ़ी ज़्यादा जल्दी जल्दी कराने की कोशिश की गई हैं और इस वजह से मूवी काफ़ी ज़्यादा रश है without any doubt. But still Let There Be Carnage के कंपेरिजन में जो है बेहतर ही है। बट ये भी चीज़ निकल के आती है कि विदाउट स्पाइडरमैन तुम मॉर्बियस के कैरेक्टर से रिलेटेड क्या ही दिखा सकते हो। मतलब जितनी भी चीज़ें पॉसिबली वो लोग दिखा सकते थे उन सभी चीज़ों को इन लोगों ने जो है कह सकते हो कि इस इतने थोड़े से ड्यूरेशन के अंदर फिट इन करने की कोशिश की है। बट स्टिल ये मूवी के नेगेटिव पॉइंट में ही कंसिडर की जाएगी। इसके अलावा एक और चीज़ जो मूवी की अच्छी नहीं थी वो ये था कि मूवी की जो स्टोरी थी वो हद से ज़्यादा प्रिडिक्टेबल थी। मतलब तुम्हें आसानी से पता चल जाता है कि अब आगे मूवी में क्या होने वाला है, अब कोई कैरेक्टर कुछ करेगा तो वो क्या करने वाला है, पॉसिबली अब हमें नेक्स्ट क्या चीज़ देखने को मिलने वाली है। ये सभी चीज़ें एक तो फास्ट पेसिंग के चलते ऑलरेडी मूवी रश फील होती ही है, लेकिन इसके अलावा इस फास्ट पेसिंग की वजह से ही कह सकते हो कि मूवी काफ़ी ज़्यादा प्रिडिक्टेबल भी बन जाती है और तुम्हें काफ़ी ज़्यादा टिपिकल, काफ़ी ज़्यादा एवरेज किस्म की फील होती है। एक और चीज़ जो मूवी की काफ़ी ज़्यादा बुरी थी वो ये थी कि मूवी में जो है बाकी कैरेक्टर्स का उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं था। अब JaredLeto यानी कि मॉर्बियस का जो कैरेक्टर था वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, वो बहुत ही बढ़िया था। उसके अलावा जो अपना मेन विलन था, मेन एंटोगनिस्ट था, वो बढ़िया था। लेकिन इन दो कैरेक्टर्स के अलावा जितने भी बाकी कैरेक्टर्स हमें देखने को मिले हैं, भले उनका कम स्क्रीन टाइम हो या ज़्यादा स्क्रीन टाइम हो, वो कह सकते हो कि बिल्कुल यूजलेस फील होते हैं, बिल्कुल भी उनका जो है स्टोरी में कोई पोटेंशियल फील नहीं होता है और इस वजह से उनका जो कुछ थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंस दिखना भी चाहिए था वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो ये ऑब्वियसली एक काफ़ी बुरी चीज़ थी मूवी से रिलेटेड। इन सब के अलावा जो कह सकते हो कि चीज़ काफ़ी ज़्यादा बुरी थी, एक नेगेटिव पॉइंट में कंसिडर अपन करेंगे और अगर इस चीज़ को वो लोग सही करते तो शायद मूवी थोड़ी और बेहतर हो सकती थी, वो था इस मूवी का पीजी रेटिंग। अब ऑब्वियसली अगर तुम मॉर्बियस जैसे कैरेक्टर के ऊपर मूवी बना रहे हो तो तुम्हें उस मूवी को आर रेटेड ही रखना होगा, क्योंकि हमें ऑब्वियसली अगर वैम्पायर्स की बात आ रही है तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ब्लड इन्वॉल्व होगा ही, बट स्टिल ये मूवी आर रेटेड नहीं थी, मूवी पी जी थर्टीन थी और इसी वजह से काफ़ी सारे सीक्वेंसेस काफ़ी ज़्यादा बेकार लग रहे थे बिना ब्लड के, तो इस चीज़ को ये लोग इंप्रूव कर सकते थे। सो ओवरऑल अगर देखा जाए तो सभी चीज़ों को कंक्लूड करके यही निकल के आएगा कि एक एवरेज फिल्म है, तुम देखोगे भूल जाओगे, ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट रोल नहीं प्ले करती है, सिवाय इसके पोस्ट क्रेडिट सीन्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। आखिर में अगर रेटिंग्स की बात करूँ तो मेरी रेटिंग रहेगी फाइव आउट ऑफ टेन की। इसके अलावा अब जो इसके पोस्ट क्रेडिट सीन्स थे उसके ऊपर आ जाते हैं, तो यहाँ पे तुम लोगों को मैं स्पॉइलर वार्निंग दे देता हूँ, जिन लोगों ने मूवी नहीं देखी है वीडियो कंटिन्यू करना ना करना तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। तो अब जो मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन था, एक्चुअली में मूवी के अंदर हमें दो पोस्ट क्रेडिट सीन्स देखने को मिले हैं और जो दोनों पोस्ट क्रेडिट सीन्स थे वो इंटायर मूवी से ज़्यादा बेटर थे, और ये मैं सीरियसली बोल रहा हूँ। बाकी अगर देखा जाए तो सबसे बड़ी चीज़ ये निकल के आती है कि हमें पोस्ट क्रेडिट सीन में जो है JaredLeto के साथ कह सकते हो कि इंटरेक्शन देखने को मिलता है अपने वल्चर का, यानी कि माइकल कीटन के कैरेक्टर का। जहाँ पहले हमें ये पता चलता है फर्स्ट पोस्ट क्रेडिट सीन में कि नो वे होम में जो मल्टीवर्स ब्रेक वाला सीन था उसकी वजह से काफ़ी सारी चीज़ें हुई थी, वेनम जो है अपने एमसीयू के यूनिवर्स में आ गया था, तो उसी बेसिस पे जो है अपना माइकल कीटन का जो वल्चर था वो मॉर्बियस के यूनिवर्स में चला जाता है। एंड जो दूसरा पोस्ट क्रेडिट सीन है वहाँ पे हमें कह सकते हो कि वल्चर अपने सूट में देखने को मिलता है, जो मॉर्बियस को बुलाता है, एक जगह पे वो लोग मिलते हैं। एंड एक हद तक कह सकते हो कि हमें प्लानिंग देखने को मिलती है कि शायद एक तरीके से यहाँ पे जो है सोनी सिनिस्टर सिक्स को खड़ा कर रहा है। तो ये जो दो Post Credit Scenes थे ये इंटायर मूवी से ज़्यादा बेटर थे, लेकिन तुम लोगों ने एक चीज़ नोटिस की ही होगी कि इन लोगों ने माइकल कीटन के वल्चर को ट्रेलर में ही दिखा दिया था, जिसकी वजह से मूवी की हाइप और ज़्यादा बढ़ गई थी। लेकिन इन लोगों ने काफ़ी अच्छा कार्ड खेला, इन लोगों ने एक्चुअल में माइकल कीटन को मूवी के एंड में पोस्ट क्रेडिट सीन में दिखाया है, जो चीज़ कुछ लोगों के लिए डिसअपॉइंटिंग भी हो सकती है। बट हमें इतना पता चलता है कि अब क्योंकि माइकल कीटन का वल्चर जो है इस यूनिवर्स में आ चुका है, तो प्रोबेबली ये मॉर्बियस और हो सकता है आगे चल के वेनम भी टीम अप करे और हमें सिनिस्टर सिक्स का फॉर्मेशन देखने को मिल सकता है। तुम में से जिन जिन लोगों ने मॉर्बियस इनकेस देख ली हो, नीचे कमेंट्स में अपने रिव्यूज़ ज़रूर शेयर करना। सो गाइज ये थी वीडियो मेरे मॉर्बियस के स्पॉइलर फ्री रिव्यू को लेके। I hope कि तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पे कहीं से भी नया आ गए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। तुम लोग कमेंट्स में मॉर्बियस से रिलेटेड अपने रिव्यूज़ वगैरह दे सकते हो, जिन लोगों ने मूवीज़ देख ली हैं, जिन लोगों ने नहीं देखी हैं। मूवी टू बी ऑनेस्ट देखना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसके जो दो Post Credit Scenes थे वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। बाकी तुम मेरे Instagram पर मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरे सेकंड चैनल का लिंक तुमको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ तुमसे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, StaY AWesome.